दोस्तों पहला क्वेश्चन कहता है तीन संख्याओं का अनुपात one is to two is to three है, यदि उनका महत्तम समावर्त है एच सी एफ आठ है तो एल सी एम क्या होगा। देखिए अगर एच सी एफ आठ है बच्चा तो कहीं ना कहीं अगर एच सी एफ आठ है तो ये हर एक नंबर आठ का मल्टीपल होगा, हर एक नंबर आठ का मल्टीपल होगा, यानी एट वन या एट, यानी फर्स्ट नंबर एट हो गया, दूसरा आठ दूनी सोलह हो गया, तीसरा आठ त्रिका चौबीस हो गया। दोस्तों बस इसी का ही एलसीएम लेना पड़ेगा। तो अब सर इसका एलसीएम कैसे लें? सिंपल है, आप देखो एक दो तीन का एलसीएम होता है छह, छह गुणे आठ, आठ छंग अड़तालीस, यानी फोर्टी एट इसका answer. The right answer of this question guys forty eight आएगा, मगर प्यार से। तो धीरे धीरे सीखेंगे और खुश होंगे। पहले क्वेश्चन के बाद दोस्तों दूसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो कहता है चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश की गई एक धनराशि बारह वर्षों में स्वयं की दुगनी हो जाती है, समान ब्याज दर पर यह कितने वर्ष में चार गुनी हो जाएगी। विचार कीजिए, विमर्श कीजिए। तो सीधी सी बात आप ओपन होके बोलिए कि कोई पैसा है P और इसका दो गुना होता है टू पी, ये कितने वर्ष में? बारह वर्ष में। भाई कोई पैसा लगाया, P लगाया, बारह वर्ष में डबल हो गया। अब दो गुना पैसा लगाएंगे तो वो चार गुना हो जाएगा क्योंकि डबल होगा। तो बारह दूनी चौबीस, यानी चौबीस वर्ष में वह पैसा डबल हो जाएगा। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर तीन में बढ़िया से सीखिए दोस्तों। इस पैटर्न के आप सारे क्वेश्चन ऑलरेडी जानते हो, हमने कई बार बताया है क्या कि x plus one by x बराबर अगर a दिया जाए और x square plus one by x square that means a square minus का टू, ये फंडा होता है। यूथ की किताब में भर भर के हमने बताया। तो बस आप ये समझो कि ये चीज है। अब ये क्या होगा, तो ये होगा टू कॉस थीटा का होल स्क्वायर।
whole square minus two. तो ये four cos square theta minus two, तो दो कॉमन ले लोगे तो ये बचेगा two cos square theta minus one. बच्चा बच्चा जानता है कि ये कॉस टू थीटा की वैल्यू होती है, तो कॉस टू थीटा की वैल्यू यानी two cos two theta is the right answer. तो क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर आपके सामने है, मगर प्यार से बोलो बोलो, टेल टेल। हर एक चीज को बहुत संयम से सीखेंगे और खुशी के साथ सीखेंगे। तीन के बाद क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार कहते हैं यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य 5340 है तो वस्तु का विक्रय मूल्य कितना रखा जाना चाहिए ताकि पांच परसेंट का लाभ हो, ताकि पांच परसेंट का लाभ हो, ऐसा इस क्वेश्चन में बोला गया है। तो दोस्तों कैसे करेंगे आप खुद देखिए। यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य इतना है और पांच परसेंट का लाभ है तो इस वैल्यू को लिख दो 5340 ऐसे लिख दिया। अब पांच परसेंट बोला गया, क्या बोला गया है? पांच परसेंट। तो 5340 का पांच परसेंट मतलब इस वैल्यू का पांच परसेंट निकाल लीजिए, तो कहीं ना कहीं पांच परसेंट निकालोगे, सीधी सी बात दस परसेंट पांच सौ चौंतीस होगा, उसका आधा, तो कहीं ना कहीं आप भाग दीजिए तो 267 आएगा। 534 का आधा 267 होता है, बस जोड़ दीजिए, हो गया। ये सात ऐसे, ये जीरो, ये छह, five six zero seven is the right answer of this question. I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। चलिए तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की ओर। दोस्तों मोहब्बत से पढ़िए और हर चीज को सीखिए। कहता है three upon five into this one का मान ज्ञात कीजिए। इस क्वेश्चन में बोल रहा है इसको सॉल्व कीजिए। अब सर कैसे करें? ठीक है सर, अब हम कैसे करें? देखिए ये एक साधारण क्वेश्चन है। जब यूथ का बोर्डमास हमने पढ़ाया, वहां हमने आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट भी बताया है बड़े सिंपल वे में। देखिए हमेशा याद रखिए, मैं सारे बच्चों से बोलता हूं, सेट आप जरूर लगाइए, हम उसमें कभी मना नहीं करते, लेकिन मासूम से दोस्तों टॉपिक वाइज उस चैप्टर को पढ़ के लगाइए, तब खुशी मिलती है। तो देखा यह जाए ग्यारह पांच सोलह, सोलह छह बाईस, बाईस तीन पच्चीस, पच्चीस तीन अट्ठाईस, बोलो हाँ अट्ठाईस, ये मतलब ये पूरा सिंपल सी वैल्यू है, ये अट्ठाईस हो गया। अट्ठाईस तीना करोगे तो चौरासी बटा पांच आ गया।
और चौरासी बटा पांच में जब भाग दोगे तो सोलह सही चार बटा पांच आंसर आएगा। The right answer of this question sixteen is to five by मतलब sixteen is to four by five हो जाएगा। बोलो बोलो, टेल टेल। एक बच्चा कह रहा मराठी में पढ़ाइए। एक मुद्दा है मेरे प्यारे दोस्त, प्यार से पढ़िए और मोहब्बत से सीखिए। सभी लोग आंसर पे फोकस कीजिए। चलिए अब कहता है क्वेश्चन नंबर पांच के बाद क्वेश्चन नंबर छह कहता है इसका वर्गमूल ज्ञात कीजिए, इसका वर्गमूल ज्ञात कीजिए। अब वर्गमूल यानी स्क्वायर रूट निकालना है, ये सिंपल सा होता है। आप एक चीज देखो, one eight to to five दशमलव हम बाद में लगा लेंगे भाई, अंदर अगर दो डिजिट में है तो बाहर एक डिजिट इधर होगी, बाकी इधर होगा। देखो ये 25 है, कितना 25, तो यूनिट में तो 25 से 5 ही आना है। 182 किसके स्क्वायर के आसपास आता है, तो 12 का 144 होता है, 13 का 169 होता है, 14 का 196, तो 14 196 ज्यादा हो जाएगा यानी 13, तो ये 13.5 का क्या हो गया, स्क्वायर हो गया। The right answer of this value 13.5। दोस्तों अलग से हमने भर भर के इसके मेथड पढ़ाए हुए हैं, square root Prakash sir math करके भी सर्च कर सकते हैं। बोलो बोलो, ठीक है। ये इसका एक प्रोसेस है, इसमें कोई डरने की बात नहीं है, सभी जानते हैं, नहीं जानते तो आज सीख लो। जैसे 25 का स्क्वायर, 35 का स्क्वायर, 65 का स्क्वायर, 75 का स्क्वायर। तो दोस्तों हम क्या बताते थे कि 5 का स्क्वायर तो होता है 25, 2 के बाद 3 आता है तो 625। अब जैसे इसका स्क्वायर तो 5 का तो 25 ही होगा, 3 के बाद 4 आता है यानी 1225। अब 5 का 25 ही होता है, 6 के बाद 7 आता है 42 25। ये इसका एक मेथड होता है और जिसे हर एक मासूम से बच्चे को सीखना चाहिए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 6 के बाद क्वेश्चन नंबर 7 भर भर के हमने इसको पढ़ाया है और समझाया है कि बच्चा जब भी a plus B का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर हो तो ये वैल्यू फोर ए बी होती है। बोलो मगर प्यार से। अगर ये आपको नजर आता है कि ये और ये चीज वही पैटर्न पे, तो 4 ऐसे लिखो, छप्पन गुणा चौंतीस ऊपर लिख जाएगा और नीचे भी 4 गुणे छप्पन गुणा चौंतीस। कहते हैं इन दोनों का हैप्पी बर्थडे यानी 1 आएगा। इस क्वेश्चन का आंसर मासूम से दोस्तों क्या आएगा, 1 आएगा। चलिए।
तो आशा है आप लोग समझ गए होंगे, और हमेशा याद रखना कॉन्सेप्ट इज द पावर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सात के बाद क्वेश्चन नंबर आठ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये एनटीपीसी पे आने से पहले ही हमने बता दिया था कि ये क्वेश्चन आता ही है। जब हमने यूथ की किताब पढ़ाई थी हमने साफ बताया था कि ये एक फेवरेट क्वेश्चन है, ये एसएससी के भी एग्जाम में भर भर के पूछा गया हुआ क्वेश्चन है, मतलब ये प्रीवियस ईयर एसएससी का ही क्वेश्चन है जिसे कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, इसे नोट्स में शामिल करना तो खुशी मिलेगी। और सेम डिजिट चलता है, थोड़ा बहुत बदल देते हैं तो उसका भी प्रोसेस समझ लेना। इसमें कहता है तीन आभास संख्याओं का अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया गया, यदि पहली दो संख्याओं का गुणनफल इतना है, यानी पहला x दूसरा y और इसका गुणनफल थ्री टू थ्री है, बोलो हां, और अंतिम दो यानी y और z का जो गुणनफल है वो टू टू वन है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. तो कहता है सबसे बड़ी आभास संख्या ज्ञात कीजिए। तो कहीं ना कहीं x y z हमें मालूम होगा तभी हम डिसाइड कर पाएंगे कि सबसे बड़ी आभास संख्या क्या होगी। इसको नोट्स में शामिल करना ये कभी भी पूछा जा सकता है और किसी भी एग्जाम में। पहली दो आभास संख्याओं का गुणनफल थ्री टू थ्री है, फिर उसके बाद की मतलब दो ही बची, मतलब समझ गए ना, तीन में से नहीं, ए बी सी तो ए बी ले लिया फिर बी सी ले लिया, इस टाइप से, तो वाई और जेड तो टू टू वन। अब सर कैसे निकाले, देखो इसका जो वास्तव में प्रोसेस है वो एक तरीके से इसका ये एचसीएफ वाला ही है, क्योंकि यही चीज दोनों में कॉमन है, तो जो बड़ा है उसको अंदर रखो, भाग विधि से प्यार से इसका एचसीएफ निकालो। देखिए और भी तरीके हैं, आप अभी इसी से कर लो, बाकी डिपेंड होता है क्वेश्चन पे, मतलब क्वेश्चन में दी गई वैल्यू पे डिपेंड होता है। ये दो आया, ये जीरो आया शायद, ये वन आया, अब ये टू टू वन ऐसे फिर आ गया, अब एक सौ चार हो गया, अब ये बाहर सत्रह आया और एक सौ दो जाता है सत्रह से, और सत्रह ऐसे क्या होता है, प्राइम नंबर होता है, बोलो हाँ। यानी ये तो फिक्स हो गया कि सत्रह गुणे समथिंग और सत्रह गुणे समथिंग। अब समथिंग क्या, सत्रह से भाग दो, सत्रह एक कम सत्तर, एक सौ सत्रह इक्यावन, मतलब ये तेरह बार में जाएगा, सत्रह से भाग दो, सत्रह दूनी चौंतीस नहीं, एक बार में तीन सौ चालीस, ये उन्नीस बार में, यानी सत्रह गुणे उन्नीस की वैल्यू तीन सौ तेईस होती है और सत्रह गुणे तेरह की वैल्यू दो सौ इक्कीस होती है। पहले बोलो हाँ, खुल के बोलो, खुल के। तो कह रहा सबसे बड़ी आभास संख्या, तो फिर उन्नीस ही होगी सबसे बड़ी आभास संख्या। हमेशा याद रखना, इसको ऐसे ही करना। मेरे पास और भी मेथड है, अभी हम बता दें दूसरा मेथड काला जादू, तो आप कंफ्यूज आ जाओगे। असली बात यह, क्योंकि हमें मालूम है कि आंसर क्या आना है। हम इसलिए नहीं बताएंगे कि इसमें वैल्यू बदलता है, इसलिए आपको इसका एचसीएफ ही निकालना चाहिए और सीखना चाहिए। सीधी सी बात है, कॉन्सेप्ट is the power, और जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा। चलिए, इसके सारे वीडियो प्रकाश अवस्थी ऐप में मिलेंगे। हाँ, ये वाला वीडियो आज हम यूट्यूब में छोड़ देंगे। जी हां दोस्तों, आपकी खुशी के लिए। क्वेश्चन नंबर नौ, बढ़िया। अलग से हमने एक कोऑर्डिनेट का पूरा कंप्लीट वीडियो यूट्यूब में डाल रखा है, उसमें सारे कोऑर्डिनेट के क्वेश्चन है जो पूछे गए हैं दो हज़ार इक्कीस में। मूल बिंदु से रेखा four x plus three y बराबर सिक्स की दूरी ज्ञात कीजिए। इसमें दूरी का फंडा ये होता है, जैसे A x one B y one और C upon under root A square plus B square, ये होता है, यही दूरी का फंडा। अब मूल बिंदु यानी x1 और y1 की जो वैल्यू है वो जीरो जीरो हो गई, और दूरी कभी निगेटिव होती नहीं, यानी ये मॉड में होगी। बात को समझना मगर प्यार से। अब ये चीज जीरो, अब जैसे ये x1 ये y1, तो ये तो जीरो जीरो हो गए, तो ये तो निपट गए जीरो जीरो। ये छह इधर आएगा तो माइनस का छह मॉड में रखो। अब ए स्क्वायर बी स्क्वायर यानी चार का स्क्वायर तीन का स्क्वायर, तो अंडर रूट में चार का स्क्वायर और तीन का स्क्वायर, तो पच्चीस बाहर पांच आएगा, यानी छह बटा पांच। इसका आंसर छह बटा पांच आएगा। तिरपन क्वेश्चन का एक ढाई घंटे के आसपास का वीडियो यूट्यूब में पड़ा हुआ है, पढ़ सकते हैं और सीख सकते हैं। ठीक है, मेंसुरेशन आज से ही स्टार्ट होगा। नौवें के बाद दसवां नंबर क्वेश्चन, प्यार से सीखिए, सब बताते हुए चलते हैं कि जिससे बच्चा फोकस करे और चीजों को सीखे।
एक लड़के की आयु उसके पिता की आयु से 24 वर्ष कम है। जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी 24 वर्ष कम ही रहेगी। एक लड़के की आयु उसके पिता की आयु से 24 वर्ष कम है तो वो हमेशा कम रहेगी, चाहे 10 साल पहले ले लो चाहे 5 साल बाद ले लो, हमेशा कम रहेगी। यानी प्रेजेंट तो ऐसे खींच दिया, यहां फ्यूचर होगा, ऊपर पास्ट होगा। कहता दो वर्ष में उसकी आयु उसके पिता की आयु की आधी हो जाएगी। जाएगी शब्द यानी फ्यूचर को डिनोट करता है, यानी दो वर्ष बाद पिता टू मतलब दो गुना बेटे से। इसका अर्थ यही हुआ भाई पिता की आयु दो है तो पुत्र की आयु एक, तभी तो आधी हुई। पर एक बात को समझो, हमने एक शब्द बोला था कि जिंदगी के बाद भी जिंदगी के साथ भी आयु का डिफरेंस सेम रहेगा, यानी इन दोनों का अंतर एक है और यही 24 के है। यानी दो वर्ष बाद पापा की आयु 48 की होगी और बेटा 24 का ही होगा। और प्रेजेंट में अगर हम आए, क्योंकि प्रेजेंट ये रो है हमारी, तो 48 में दो मतलब दो कम करोगे तो 46 आएगा, बेटे में भी दो कम यानी 22। तो पापा की अगर प्रेजेंट एज बूझ ली जाए, what is the age of the father, इसका मतलब प्रेजेंट होता है। तो पापा जी 46 वर्ष के हैं। 250 क्वेश्चन यूट्यूब में पढ़ाया हुआ है आयु संबंधित समस्या के, कभी किसी को कष्ट है तो उसे देखो, सिलेक्शन की ओर जाओगे। चलिए बढ़िया से पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। दसवें के बाद क्वेश्चन नंबर 11, बहुत प्यारा क्वेश्चन है कोऑर्डिनेट का, ये आपका इलेवन ट्वेल्थ की मैथ में आता है। Find the radius of the circle, इसका रेडियस निकालना है। एक्चुअल में होता क्या है, इसकी इक्वेशन होती है x square plus y square plus two g x two f y plus c is equal to zero. और अगर आपसे रेडियस कह दे तो ये होता है g square plus f square minus का सी। बहुत जहरीले क्वेश्चन पूछे गए 2021 में, वैसे तो जहरीले नहीं है, अगर इलेवन ट्वेल्थ की मैथ याद रहे तो वो याद रहती नहीं है, असली बात यह है, फॉर्मूले ऐसे ऐसे हैं। तो हमने एक पूरा इक्यावन बावन नहीं तिरपन क्वेश्चन के आसपास आए थे, कंबाइंड करके यूट्यूब में वीडियो डाल रखा है, देखो सारे जहरीले फॉर्मूले लिखे हुए हैं। तो दोस्तों जब इसमें कंपैरिजन करोगे तो ये टू जी एक्स होगा, ये टू एफ वाई होगा और ये सी होगा। रेडियस निकालनी है तो g की वैल्यू सात बटा दो यानी उनचास बटा चार, क्योंकि g का स्क्वायर होगा। F की वैल्यू तो भाग दोगे दो ही आएगा तो दो का स्क्वायर चार होगा और c नौ है, नचौ को छत्तीस और ये तिरपन, तो बचा क्या, उनतीस बचा, उनतीस, उनतीस अपॉन चार, तो बाहर आएगा बच्चा अंडर रूट उनतीस बटा दो। तो ये एक प्यारा सा क्वेश्चन है जो कि सिखा दिया गया है। हमेशा याद रखिए कॉन्सेप्ट इज द पावर। बोलो बोलो, टेल टेल। तो 11 नंबर क्वेश्चन हर एक बच्चा सीख गया है कि वृत्त x square plus y square seven x plus four y plus nine is equal to zero के त्रिज्या ज्ञात कीजिए, यही इसका आंसर होगा। ठोको लाइक, बोलो हाँ। 12 नंबर क्वेश्चन कहता है यदि ए बी से 25% अधिक है और बी सी से 30% कम है तो ए और सी का अनुपात ज्ञात कीजिए। सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको बेसिक आना चाहिए। एक चीज समझो, ए बी से 25% अधिक है, 25% अधिक, 25% का मतलब पहले आपको मालूम होना चाहिए दोस्तों। 25% का अर्थ होता है 1/4। पहले बोलो हाँ भाई, 25% का अर्थ क्या होता है? 1/4, यानी बी अगर 4 है, बी अगर 4 है तो ए क्या होगा? 5 होगा। इसका अर्थ तो यही हुआ। और बी सी से 30% कम है, 30% का अर्थ होता है 3/10, तो कहीं ना कहीं सी 10 है, 3 कम करोगे तो ये 7 आएगा। बोलो मगर प्यार से। अब छोटी छोटी बातों को आप सीखिए दोस्तों। बी की वैल्यू दोनों में सेम होनी चाहिए, तो यहां पर 7 का इंटू, यहां 7 का इंटू, यहां 4 का इंटू और यहां 4 का इंटू कर दीजिए। चलिए धैर्यपूर्वक जानिए। तो कहता है ए और सी का अनुपात ज्ञात कीजिए। ए और सी का अनुपात, तो ए ये है, सी ये है, बस इसी का अनुपात। तो देखा जाए 5 से ये जाएगा 7 बार में और 5 से ये जाएगा 8 बार में, तो seven is to eight is the right answer. सात अनुपाते आठ इसका आंसर आएगा। बोलो हाँ। चलिए तो अच्छे से सीखिए और हमेशा याद रखना, जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा। वीक में भले 3 बार प्रैक्टिस करो पर प्यार से उसको सॉल्व करो, असली बात यह है, ठीक है। और टेंशन फ्री रहो तो नंबर आपके ऑटोमेटिक इंक्रीज होते हैं। 12 के बाद 13, बहुत से सेट में आ, प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन आया, तो ये क्वेश्चन हमने पढ़ाया हुआ है अलग से, आप यूट्यूब में हमने 1 घंटे का वीडियो बना रखा है, किसका? कॉइन के क्वेश्चन का, ठीक है, प्रोबेबिलिटी का, कॉइन के क्वेश्चन का बहुत विस्तार से बताया हुआ है। एक बार में 3 सिक्के उछालने पर, अब 3 सिक्के उछाल लो, एक सिक्का उछालते हैं तो 2 की पावर 1 होता है, ठीक है, दो उछालते दो की पावर दो, अब तीन उछालो दो की पावर तीन, यानी टोटल सैंपल स्पेस तीन सिक्के उछालने में तो नीचे आठ से भाग देना पड़ेगा क्योंकि दो का क्यूब हो गया। कहता है कम से कम एक हेड आने की प्रायिकता क्या है। मैं आपसे एक चीज पूछता हूं, कम से कम एक हेड आने की प्रायिकता, एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है। तो इसमें आप उल्टा सोचो कि कोनो हेड ना है भाई, कम से कम एक हेड आने की, एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है, तो कोनो हेड ना है तो वो एक ही होता है। चलो इसको थोड़ा विस्तार से बता दें, थोड़ा सा विस्तार से बता दें। हाँ, फिलहाल जो बोला है उसको आप फॉलो कीजिए, इसको चलो बता ही देते हैं थोड़ा सा विस्तार से। देखो, अगर आप एक कॉइन उछालते हो तो हेड और टेल, बोलो हाँ। अगर आप दो कॉइन उछालते हो, अभी देखना कैसे मैं लिखूंगा, दो कॉइन उछालते हो, यहां पर समझना, दो कॉइन, तो दो का स्क्वायर होता है चार, तो चार होता है तो पहले दो बार हेड लिख लो, फिर दो बार टेल लिख लो, और फिर head tail head tail head tail head tail, ये इसके चार केसेस बनेंगे। अब सारा खेला है सर, तीन कॉइन में कितने केसेस बन रहे हैं, तो तीन कॉइन में आठ केसेस। अभी देखना कैसे मैं लिखूंगा। अब आठ केसेस, आठ का आधा चार, यानी पहले चार हेड आएंगे, फिर चार टेल, ये लिखने का तरीका है, फिर चार का आधा दो, तो head head tail tail, head head tail tail, और फिर एक head tail head tail head tail head tail. तो ये टोटल आठ केसेस होते हैं। चलो आपके सामने इसलिए बना दिया, विस्तार से कहां पढ़ना है, प्रोबेबिलिटी Prakash Sir maths मिल जाएगा, जबरदस्त वीडियो। तो बच्चा अब हमसे कह रहा है कम से कम एक हेड आने की प्रायिकता, कम से कम एक, तो एक भी हेड हो सकता है, दो भी हेड हो सकते हैं और तीन भी हेड हो सकते हैं, ये इसका अर्थ हुआ। तो देखो इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, बट इसमें नहीं है। तो सात केसेस हो गए जिनमें कम से कम एक हेड है, और आउट ऑफ आठ में सात बटा आठ answer, seven by eight is the right answer of this question. समझ गए? चलिए, I hope you guys understand.
क्वेश्चन नंबर तेरह के बाद क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है यदि एक वर्ग का परिमाप 160 है, वर्ग के विकर्ण की लंबाई। दोस्तों वर्ग का परिमाप 160 है तो सा-, 160 है तो 160 में 4 का भाग दे दो तो सारी भुजा 40 40 40 40 की हो जाएंगी। और हमसे कहता भैया इसका विकर्ण बता दो, तो विकर्ण हो जाएगा 40 रूट टू। बच्चा बच्चा जानता है कि ये ए होता है, ये ए होता है, तो ये ए रूट टू होता है, तो उसी पैटर्न से इसका आंसर 40 रूट टू आ जाएगा। 14 के बाद 15 नंबर क्वेश्चन, बढ़िया से सीखिएगा, सीख जाएंगे। कहता है एक चतुर्भुज की चार भुजाओं का अनुपात 4 5 6 7 है, इसका परिमाप 176 है, इसकी सबसे लंबी भुजा की लंबाई क्या है? एक चीज समझो, सबसे लंबी भुजा 7 का मल्टीपल होगी। पहले बोलो हां, अरे बोलो हां, क्योंकि 4 5 6 7 का रेशियो यानी सबसे लंबी भुजा 7 का मल्टीपल होगा। 57 होता नहीं, 65 होता नहीं, 75 होता नहीं, तो 56 ही आंसर होगा, 8 सत्ते छप्पन। अगर किसी को जीवन में कष्ट है कि सर नहीं मानेंगे चाहे जो हो जाए, क्योंकि अगर आपके पास समय है पेपर में तो फिर आप ऐसे करते रहो कि इसको सबको जोड़ो, हाँ कुछ ना कुछ आएगा ही। 22 आया, यही 22 बराबर 176 के, यानी इसका 8 गुना, और फिर 7 में 8 का गुणा करो, फिर 56 बोलो, तो कहीं ना कहीं आपके जीवन के 4-5 सेकंड को बर्बाद कर देगा। बाकी ये कॉन्सेप्ट आपको आने चाहिए, कॉन्सेप्ट आपको आने चाहिए। कुछ बच्चे अपने दुख दर्द लिख रहे हैं, मासूम से बच्चों, वो अंत में डिस्कस कर लेते हैं, शांति से पढ़ लो, समझ गए। तो 15 के बाद 16 नंबर क्वेश्चन, दो संख्याओं का योग 434 है, उसका अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जब भी हमने पढ़ाया हमने बताया है कि इस पैटर्न के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, फिक्स है, एसएससी में भी आते हैं, रेलवे में भी आते हैं, सब में आते हैं। दो संख्याओं का योग 434 है, उनका एचसीएफ 31 है। इसमें क्या करना होगा, जो पहली संख्या मानेंगे वो 31x मानेंगे। क्यों? क्योंकि 31 का मल्टीपल तो होगा ही होगा, दैट्स वाई उसका एचसीएफ 31 होगा। दूसरा नंबर मानेंगे तो 31y और इनका योग 434 है। 31 से भाग दो यानी x प्लस वाई, 31 से भाग दोगे तो 14 बार में जाएगा। यहां जो खेला करता है वो इसके युग्म में बोलता है, युग्म यानी पेयर। अब यहां हमेशा याद रखना कि x और y की वो वैल्यू लेनी है, अब भाई x और y की वो वैल्यू होनी चाहिए जिनका एचसीएफ 1 हो।
एचसीएफ क्या हो? वन। मैं विस्तार से बता रहा हूं क्योंकि यही क्वेश्चन सबका गलत होता है। हाँ, अब जैसे पहले एक और तेरह ले लिया, एक और तेरह, तो इसका एचसीएफ वन है, साफ साफ दिख रहा है। अब जैसे हमने कह दिया दो और बारह ले लो, नहीं, ये इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि इसका जो एचसीएफ है वो दो है, पर एचसीएफ वन होना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी एचसीएफ थर्टी वन है, इसलिए हम एचसीएफ जब एक्स और वाई लेंगे तो उसका एचसीएफ वन ही होता है। ये इसका रूल है, समझ गए ना मेरे भाई? अरे देवताओं बोलो। तो अब लेंगे तीन, तीन और ग्यारह, पांच और नौ, इन सबका एचसीएफ वन है। अब आगे बढ़े तो सात और सात, तो इसका एचसीएफ सात हो गया, तो नहीं ले सकते। और फिर आगे बढ़े तो नौ और पांच, तो फिर से रिपीट होना चालू हो गया, भाई पांच नौ लोगे या नौ पांच, बात बराबर है। तो ये तीन ही बन सकते हैं। ये कितने बन सकते हैं? तीन ही बन सकते हैं। The right answer of this question तीन इसका आंसर होगा। तो इसके हाउ मेनी पेयर, तो थ्री पेयर बनेंगे। अरे बोलो मेरे देवताओं। हाँ चलिए, सभी बच्चे बता रहे हैं, ये एक खुशी की बात है, ठीक है। सोलह के बाद सत्रह नंबर सब पढ़ाएंगे मगर प्यार से। बाइलिंगुअल क्वेश्चन करा रहे हैं, इसमें बहुत मेहनत लगती है, फिर भी हम कराएंगे। बहुत से बच्चे हैं क्वेश्चन इंग्लिश में देखना पसंद करते हैं, देखना क्या, आप मान लो हिंदी नहीं आ रही है, भारत में बहुत सी भाषाएं बोली जाती हैं। डिवीजन 22 ये है। अब देखो बच्चा, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। आप कह दो सर कसम खा के अंधी बता दो, तो देखो सभी के यूनिट प्लेस में पांच पांच है, फिर सेकंड प्लेस, तो वो इसके बढ़िया आप खेल लो, आराम से खेला होता है, समझो। सत्ताईस पंजा हमें नहीं आता, एक सौ पैंतीस, तेरह हासिल, सत्ताईस इक्कम सत्ताईस, तो अब ये जीरो हो गया, चार हासिल हो गया। सत्ताईस चौका एक सौ चार होता नहीं, एक सौ आठ होता है, और चार एक सौ बारह, ये दो डिजिट यहां देखिए करने से होता है। दशमलव हटाओ, जीरो बढ़ाओ, ग्यारह से काटो अट्ठाईस बार में जाएगा, ग्यारह से ये बीस बार में, दो से काट दो तो चौदह बटा दस हो गया, भाग दे दो तो वन पॉइंट फोर हो गया। प्यार से जोड़ लो, 113.45 आंसर हो गया। तो देखो कभी-कभी हमें इनको सॉल्व कर लेना चाहिए। अब ये नहीं कि आप तीन का मल्टीपल ढूंढो, पांच का मल्टीपल, दुनिया मल्टीपल, तो हो सकता है आपका पेपर बर्बाद हो जाए। देखिए हमेशा याद रखना, कई जगह हमें कैलकुलेशन कर लेनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि दशमलव का खेला है, है? वैसे तो आप या तो आप दो दो डिजिट लेके चलो, उससे बढ़िया ठीक है लाओ कर लेते हैं, और क्या, और बताओ। चलो तो सत्रह के बाद अट्ठारह, अट्ठारह नंबर बहुत फेमस क्वेश्चन है, मैंने पहले बताया है। ग्रुप डी वाले ध्यान देना, ग्रुप डी जो बच्चा ये ग्रुप डी वाले लगा रहे हैं उनको हम बता दें, वो भले ना लगाएं किरण का या और किसी एसएससी की किताब का अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री, बट जो बच्चा सीबीटी टू की तैयारी कर रहा है अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री एसएससी की किसी भी किताब से पढ़ सकते हो। ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, इस बार भर भर के आए हैं और बाकी यूथ में तो था सेम क्वेश्चन था। समझो इसमें हम लोग क्या सिखाते हैं, मतलब हम क्या सिखाते हैं उसको समझो। हम सिखाते हैं कि जैसे x की power n plus one upon x की पावर n बराबर अगर a दिया जाए तो इसमें x की power n by two plus one by x की पावर n by two, तो ये होगा under root a plus two होगा, और x की power n by two minus x की पावर n by two, और ये होगा under root a minus two. ऐसा होता है दोस्तों। जब ये ऐसा होता है तो आप देख रहे होंगे x की power four plus one by x की पावर फोर थ्री टू टू है, इसका आधा होता है x square plus one by x square, तो ये three two two plus two तीन सौ चौबीस बाहर आएगा अट्ठारह, इसका आधा लाओगे तो पहले प्लस में x plus one by x आएगा, तो ये आएगा अट्ठारह माइनस दो सोलह, तो बाहर आएगा चार। पहले बोलो हाँ, अगर ये एक मिनट हमें माइनस वाला चाहिए था ना, तो कोई दिक्कत नहीं भाई, ये दो दो पावर है, मेरी बात को समझो, ये दो दो पावर है, अब हमें इसका हाफ निगेटिव में चाहिए तो x minus one by x, तो फिर ये वाला फॉर्मूला लगेगा अट्ठारह माइनस दो यानी सोलह, बाहर आएगा चार, इसका राइट आंसर चार है। और यही इसका one of the best method है, इससे ज्यादा शॉर्टकट नहीं है। हाँ शॉर्टकट है ओरल, जो हम लोग पढ़ते हैं भाई, तीन सौ बाईस दो तीन सौ चौबीस अंडर रूट लोग अट्ठारह, फिर अट्ठारह माइनस दो सोलह, बाहर आएगा चार, मुद्दा खत्म, पेन ना चलाओ। तो it's depends on your practice, कितने अच्छे से प्रैक्टिस करते हो, समझ गए। एक बच्चा पूछ रहा है कितने बजे लाइव आते हो, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो, वहां लिंक आ जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तब मालूम चल जाएगा। अठारह के बाद उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन।
कहते हैं साइन 60 कॉस 60 का मान, अब इजी है, साइन 60 होता है रूट थ्री बाई टू, अब किस्मत है कॉस 60 वन बाई टू, समझदार हो। 19 के बाद 20 नंबर। कहते हैं दो संख्याओं का गुणनफल 0.6 है, यदि एक संख्या दूसरी संख्या के एक बटे पंद्रहवें हिस्से के बराबर है। देखिए ये अगर बात समझ में आ जाए कि x अपॉन वाई एक बटा पंद्रह है, ये बोल रहा है एक संख्या दूसरी संख्या का इतना है, मतलब पहली संख्या अगर एक है तो दूसरी उसका पंद्रह गुना होना चाहिए। इसका भाई देखो दो संख्याओं का गुणनफल इतना है तो देखो सारे ऑप्शन में गुणनफल तो ठीक है, पर कह रहे हैं कि पहली यदि एक संख्या दूसरी संख्या का एक बटा पंद्रहवां है, यानी पहली संख्या अगर एक है तो उसका पंद्रह गुना दूसरी संख्या होगी। अब देखो पॉइंट थ्री में अगर पंद्रह का गुणा करें तो कितना आएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस, फोर पॉइंट फाइव, यानी ये गलत है। पॉइंट टू में पंद्रह का गुणा करेंगे तो पंद्रह दूनी तीस, यानी ये सही है, ये अभी सही है, चेक जरूर करो। पॉइंट सिक्स में पंद्रह का तो ये भी गलत है, पॉइंट फोर में पंद्रह का तो वन पॉइंट फाइव, ये भी गलत है, यानी B is the right answer. आपको सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है, समझ रहे हो ना। अब थोड़ा सा तो ऐसे सीखोगे, और अगर ऐसे नहीं सीखोगे हम दोनों जिम्मेदार हैं, सीधी सी बात है, हम दोनों जिम्मेदार होंगे। तो दोस्तों कॉन्सेप्ट इज द पावर, और जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा, ठीक है। एक बच्चा कह रहा है TELEGRAM का नाम क्या है, जब लिंक कह रहे हैं डिस्क्रिप्शन में है तो देख लो जाके देवता, हाँ? पढ़ लो। अब ये क्वेश्चन नंबर आपका देखिए बाइलिंगुअल करने में मेहनत लगी है, 20 के बाद 21, किताब तो हिंदी में ही आती है, ये 21 नंबर है, नंबर लिख दे रहे हैं। कहता है किसी कंपनी द्वारा व्यय की गई विभिन्न मतों के अंतर्गत किए गए व्यय का विवरण नीचे दिए गए तालिका का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और प्रश्न का उत्तर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। यहां सब ज्ञान की बातें लिख दी। कहता वर्ष 2014 से 2018 के दौरान कर यानी टैक्स के तहत कंपनी द्वारा किया गया कुल व्यय लगभग कितना था। अब देखो हिंदी और इंग्लिश में थोड़ा सा अंतर है, देखो यहां पर अंतर है तो यहां एज ए एवरेज लिखना चाहिए था, वो लिखना भूल गए, या तो यहां टाइपिंग में मिस्टेक हुई है। इंग्लिश में लिखा what was the approximate average, Expenditure incurred by the company under the head of the taxes from the 2020, uh, 2014 to the 2018। देखो टैक्सेस की वैल्यू मासूम से दोस्तों ये लिखी हुई है, सारे टैक्सेस आपके सामने हैं, इनका योग करना है और 5 से भाग देना है, बस इतना ही खेला है, वही इसका औसत है, वही इसका आंसर है। सर आप ये कैसे करेंगे? अब करने से होगा, 9 3 12 13 13 13 और 13 दूनी 26, भाई 9 3 12 1 13, 7 6 13, 26 2 हासिल, छत्तीस अठारह दो बीस और ये 29 बटा पांच। अब यह डबल कर लो, 6 का 12 होता है, 29 दूना अट्ठावन, एक उनसठ, 10 से मतलब 59.2 अप्रॉक्स में चाहिए तो 59 इज द राइट आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर 59 आएगा। याद रहे कॉन्सेप्ट इज द पावर। 21 के बाद 22 नंबर, ये एक प्यारा क्वेश्चन है और मैं तो ये कहूंगा इसको नोट्स में शामिल करना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इंपॉर्टेंट का मतलब क्या है कि ये 100% एग्जामों में ऐसे क्वेश्चन आते ही हैं, ठीक है, क्योंकि इतने सेट बनते हैं तो फिर आते ही हैं, समझ गए कि नहीं, उसे कोई रोक नहीं पा रहा है, समझो। क्वेश्चन नंबर 22 कहते हैं यदि 3% नमक युक्त एक विलयन की 5 लीटर में से 2 लीटर पानी वाष्पित हो जाता है तो शेष विलयन में नमक की मात्रा क्या होगी? सीधी सी बात है, 2 लीटर कम हो गया यानी नमक अब बढ़ जाएगा। अब देखो इसको मैं बहुत बेसिक से बता देता हूं, वैसे तरीके तो बहुत है मेरे पास, एक बेसिक ही तरीका समझो। 5 लीटर मिक्सचर है, इसमें 3% नमक है, तो 3% निकाल लो यानी 0.15, ये साल्ट हो गया। तो वाटर क्या है, इसमें लेस कर दो तो 4.85 इसमें वाटर हो गया। बोलो हाँ। अब देखो एक चीज समझो, कभी गलत नहीं होगा। हमारा जो वाष्पित हो रहा है वो वाटर हो रहा है वो 2 लीटर, तो 2 लीटर इसमें कम कर लो यानी ये बचा 2.85 और नमक तो वही 0.15 रहेगा ही रहेगा। तो कह रहा है कि अब जो नया मिक्सचर है उसमें नमक का प्रतिशत क्या है, तो 0.15 तो ऐसे, इन दोनों का योग 3 होगा, कितना होगा 3 और इंटू 100 होगा, 5% इसका आंसर आएगा। The right answer of this question 5%। इसे नोट्स में जरूर शामिल करना, हर सेट में हम आपको बताते रहेंगे कि कौन से क्वेश्चन नोट्स में शामिल करने चाहिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इसलिए क्योंकि पूछा जाता है और बच्चा इसमें कंफ्यूजन में, इसको मिक्सचर एलिगेशन से भी कर सकते हैं और भी प्रोसेस है उससे भी कर सकते हैं, पर ये मुझे सही लगता है कि बच्चा एक बार समझ जाए हो जाएगा। फिर समझो 5 लीटर इसका 3% 1.5, 4.85।
दो लीटर वाष्पित हो गया यानी 2.85, 0.15। अब ये 0.15 ओवरऑल में पूछ रहा है तो दोनों का योग तीन से गुणा हंड्रेड। समझ गए? ऐसा क्वेश्चन वाटरमेलन का आता है। एक और इसी पैटर्न में बनता है फ्रेश फ्रूट और ड्राई फ्रूट वाला, ठीक है। अरे अंगूर और किशमिश वाला क्वेश्चन शुष्क है, तो ये एक पैटर्न है। वाटरमेलन मतलब तरबूज वाला क्वेश्चन, आर एस अग्रवाल की किताब कभी जीवन में पढ़ी होगी तो जरूर मिलेगा। बाईस के बाद तेईस नंबर, बढ़िया क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इसलिए ध्यान रखना ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, आपको भाषा समझ में आनी चाहिए। क्वेश्चन तो मोह माया है, देखो कैसे कहता है, एक व्यक्ति ने बत्तीस किलोमीटर की दूरी तय की, एक घंटे बीस मिनट के बाद उसने देखा कि उसके द्वारा तय की गई दूरी शेष दूरी का पांच बटा सात है। अब यहां समझो, पांच बटा सात है शेष दूरी का, तो जो ये सात है, जो ये सात है, इसी पे ध्यान दो, पांच बटा सात है ना, अच्छा शेष दूरी का पांच बटा सात, तो पांच और सात ये हो गया बच्चा, बस हाँ यही हो गया। अब आपको घबराना नहीं है, भाषा को समझो। शेष दूरी पहले समझो, मान लो कोई दूरी है, ये डिस्टेंस, मेरी बात को समझो, कभी घबराना नहीं है, लिख के बता रहा है, एक्स और वाई पार्ट में डिवाइड हुआ, जो ये एक्स है ना, ये पांच बटा सात किसकी है, वाई की है, यानी एक्स अपॉन वाई पांच और सात के रेशियो में है, इसलिए लिख दिया। आप समझ गए, यानी जो दूरी का डिवीजन होगा वो पांच और सात के रेशियो में। भाषा समझ गए, तो इसे लिखा नहीं जाता, ये चीज आपके माइंड में होनी चाहिए, समझ गए। और ओवरऑल बत्तीस किलोमीटर का खेला है, तो हमसे कहता प्रभु उसकी चाल बता दो। अच्छा हमने कहा हाँ, चाल बता दो, बताइए। अगर हमने भाई ये वाली चल चुका है, ये वाली चल चुका है कितने, एक घंटा बीस मिनट में, तो ये दूरी कैसे निकालोगे, बत्तीस गुणा पांच, दोनों का योग बारह, तो ये टोटल डिस्टेंस वो तय कर चुका है। डिवाइड बाय टाइम, अब टाइम क्या है, एक घंटा बीस मिनट, तो एक घंटा बीस मिनट का मतलब एक बटा तीन, समाज इसे चार बटा तीन कहता है, और यही स्पीड होता है, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। बोलो बोलो, टेल टेल, बस काटो, चा, नहीं, तीन से ये चार बार में गया, तीन से ये चार बार में, और ये हो गया चार चक्कू सोलह, सोलह से ये दो बार में, दो पंजा दस, यानी दस किलोमीटर प्रति घंटा आंसर आ गया। कैसा लगा? I hope you guys understand the right answer of this one. कोई दिक्कत?
अरे बोलो, तो कोई दिक्कत किसी को नहीं होगा, यही सत्य है और इसको जानना चाहिए, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों यही इसका आंसर होगा, 10 किलोमीटर प्रति घंटा। मान लो आप कहते हो सर हमें ऐसे नहीं करना चाहे जो हो जाए है, आप मतलब हमें अच्छा लग रहा है काटन पीटन में, तो भी आप समझ लो भाई 32 डिस्टेंस है, इसका 5 पार्ट निकालना है तो 5 7 5 12 ऐसे, समय 1 घंटा 20 मिनट को बोलते हैं 1/3, यानी 4/3 घंटा में ये डिस्टेंस तय की गई। तो आपको वैसे काटने में खराब लग रहा तो ऐसे काटो, कैसे ऐसे, 3 से ये 4 बार, 4 से ये 8 बार, 4 से ये 2 बार, ये 10, यानी 1 घंटे में 10 किलोमीटर। तो स्पीड क्या हो गई, 10 किलोमीटर प्रति घंटा। और क्या, कोई रॉकेट साइंस नहीं। कौन सा नंबर था मेरे भाई, 23 नंबर। 24 नंबर क्वेश्चन, एक आसान क्वेश्चन, किस्मत वालों के सेट में ऐसे आते हैं। 15 पुरुष किसी कार्य को 30 दिन में करते तो 9 पुरुष, 15 पुरुष 30 दिन में, 9 पुरुष एक्स दिन में, काटो 3 से ये 10 बार में, 3 से ये 5 बार में, 5 10 50, फर्जी क्वेश्चन। 24 के बाद 25 नंबर, एक चीज समझो, जब हमने कोई भी किताब पढ़ाई होगी, कोई भी किताब पढ़ाई होगी तो हमने कहा था कि जब भी डेज की बात होती है वो 73 डेज लेता है। कितने डेज? 73 डेज लेता है। कितने? 73। 73 मतलब डेज में ज्यादातर 73 रहता है जब 365 से खेला होता है। फिर भी हम तो यहां निकालेंगे, ऐसा नहीं है। अच्छा, इस किताब में शायद ती-, अ, 72 दिन ले लिया है, तो आप 72 के चक्कर ना पड़ो, जो हम बता रहे हैं उसी के चक्कर में पड़ो। 73 इसलिए क्योंकि 365 73 से जाता है 5 बार में। जब भी हमने पढ़ाया है तो हमने आपको जरूर बताया है सिंपल इंटरेस्ट। अब समझना, हम यहां करके बताएंगे। 2500 की धनराशि 8 से 1/4% वार्षिक दर पर 1 मार्च 2018 से 12 मार्च 2018 तक, तक यानी टिल बोला गया, ठीक है, कि अवधि के लिए साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। अब देखो 1 मार्च, मार्च का जो महीना होता है समाज कहता है 31 का होता है, बाकी होता होगा। अप्रैल समाज कहता है 30 का होता है, तो 31 दिन ये 30 दिन, और 12 मई तो 12। आप गौर से देखो ये 73 डेज ही होगा।
ठीक है, क्योंकि हमने जब भी पढ़ाया तो हमने जरूर बताया है कि आप ऐसे ही रखो। और S I is equal to होता है पी आर टी बाई हंड्रेड। याद रखना टाइम हमेशा ईयरली होता है, तो प्रिंसिपल 2500 है, रेट आठ चौक बत्तीस एक तैतीस, तैतीस बटा चार, परसेंटेज मतलब एक बटा सौ, तभी नीचे सौ होता है। टाइम तिहत्तर दिन, तिहत्तर दिन तो नीचे तीन सौ पैंसठ से भाग दो। जनरली एक साल हमारा तीन सौ पैंसठ का होता है, खुल के कहीं नहीं बोला गया कि लीप ईयर है, ऐसा तो कहीं बोला नहीं गया, और दो हज़ार अठारह वैसे भी लीप ईयर नहीं होता, मुद्दा ही खत्म। और होता होगा तो भी कोनो दिक्कत नहीं, तब वो पांचवी बार में जाना चाहिए। हाँ, मासूम से दोस्तों काटो पीटो प्यार से। हाँ, पांच से गया पांच बार में, तो ये हो गया पांच पंद्रह सोलह, एक सौ पैंसठ बटा पांच, सॉरी चार, एक सौ पैंसठ बटा चार, तो भाग दोगे तो इकतालीस पॉइंट एक बटा चार, two five, forty one point two five is the right answer of this question. तो यही इसका एक वेल मतलब अच्छा सॉल्यूशन है जिसे जानना चाहिए। ठीक है, एक बच्चा कह रहा है कि प्लेलिस्ट बना दो, अरे देवता ये प्रकाश अवस्थी ऐप में मिलेगा। हाँ, ये सातवां या आठवां सेट है, तो इस सेट को हम यूट्यूब में डाल देंगे, एक सेट मतलब पचास सेट में पांच सात सेट आपको यूट्यूब में मिल जाएंगे। चले बाकी सब प्रकाश अवस्थी ऐप में। तो पच्चीस के बाद छब्बीस नंबर कहता है चार सौ अस्सी की एक धनराशि साधारण ब्याज की एक निश्चित दर में पांच वर्ष में छह सौ हो जाती है। यदि ब्याज की दर में दो प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए तो ब्याज में की राशि में कितनी वृद्धि हुई। देखिए आजकल ये एक अच्छा क्वेश्चन बोला जाता है, अगर आप जनरल करोगे तो बहुत टफ है, मतलब आप कैलकुलेशन पहले रेट निकालो फिर दो परसेंट बढ़ाओ, यानी पेपर बर्बाद कर दो। ठीक है, इसको नोट्स में शामिल करना अच्छा क्वेश्चन है। हम लोग बहुत इजी है, मतलब अच्छा है और इजी भी है। देखो एक चीज समझो, एक साल में दो परसेंट ब्याज मिलता है तो पांच साल में पांच दूना दस परसेंट मिलेगा। ये आपको एक्स्ट्रा यानी ज्यादा ब्याज मिलेगा, क्योंकि साधारण ब्याज में रेट इंटू टाइम करते हैं बच्चा, तो एक साल में दो परसेंट तो पांच साल में दस परसेंट। अब दस परसेंट किसका निकालोगे, प्रिंसिपल का, तो चार सौ अस्सी का सिर्फ दस परसेंट निकाल लो, यानी अड़तालीस is the right answer of this question. मुद्दा खत्म। ठीक है, बहुत पूछा जाता है ये क्वेश्चन, फेमस क्वेश्चन है समाज का, फेमस।
कौन सा नंबर था? 26 के बाद 27 नंबर। कहता है वह बड़ी से बड़ी लंबाई ज्ञात कीजिए जिसका उपयोग करके 24, 32, 42 की लंबाई को पूर्णतः मापा जा सके। देखो अब ये सब चलन के क्वेश्चन है मार्केट के, ये एचसीएफ निकालते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है। वो फ्लावर लगाना है, वो इस टाइप से, समझे नहीं, क्वेरी वगैरह इस टाइप से, तो इसका एचसीएफ निकालना है। देखो एक चीज समझो, 5 का मल्टीपल है नहीं, 8 का मल्टीपल 42 होता नहीं, 4 का मल्टीपल 42 होता नहीं, तो 2 ही बचा, इसका एचसीएफ 2 ही होगा। भाई एचसीएफ का मतलब सभी में वो चीजें कॉमन होना चाहिए। लड़का लड़की की शादी होती है तो पहले गुणे तो मिलाए जाते हैं, कितने हैं, मिल रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो समझदार। देखो कुछ लोग चार बता रहे हैं तो गलत है ना भैया, 2 ही होगा। 42 क्या 4 का मल्टीपल होता है? हाँ, कहां से पढ़ लिए, फर्जी कुछ भी बोल दो। 27 के बाद 28, यानी आज के सेट में शायद ये तीसरा क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का है, ठीक है, तीसरा क्वेश्चन। देखो ये भी हमने पढ़ाया हुआ है ताश की गड्डी का, अलग से यूट्यूब में एक वीडियो पड़ा हुआ है, बढ़िया से उसको पढ़ लेना। ताश की गड्डी पर भी प्रॉपर, जैसे कॉइन पे पढ़ाया हुआ है, वैसे डाइस पे पढ़ाया हुआ है, वैसे ताश की गड्डी, कॉइन डाइस कार्ड्स, हाँ तीनों पे पढ़ाया हुआ है। अब ताश की गड्डी की बात करें, जिसे फेस कार्ड बोल रहा है, तो ताश की गड्डी में जो फेस कार्ड होते हैं वो 12 ही होते हैं, इक्का नहीं होता, इक्का नहीं होता, गुल्ला बेगी बादशाह होता है, ठीक है, इसे फेस कार्ड बोलते हैं। तो टोटल फेस कार्ड कितने, 12, तो 12 में से एक निकालोगे, और टोटल कार्ड ताश की गड्डी में 52 होते हैं तो उसमें से एक, तो 12 बटा बावन, बस यही आंसर। बाकी कार्ड लो, 4 से 3 बार, 4 से 13 बार, 3 बटा तेरह, तीन बटा तेरह, यही आंसर होगा। यानी क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर 3 बटा तेरह। बोलो बोलो, अरे चार बटा बावन कहां से ला दिए, क्या कर रहे हैं ये लोग पता नहीं है। अरे दोस्तों ताश की गड्डी में 12 फेस कार्ड होते हैं, लिख लो कॉपी में, नहीं तो वीडियो सर्च करो प्रोबेबिलिटी Prakash Sir math, कई वीडियो आ जाएंगे, भला हो जाएगा जीवन में, क्योंकि एक एक टॉप चीज का एक ही एक वीडियो बनाया है। चल तीन बटा तेरह आंसर। क्वेश्चन नंबर कौन सा, 28 के बाद 29।
कहता है यदि two A three B four A बराबर दिस वन तो A square plus B square plus C square. देखो ये भी अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, इनमें क्या है, जैसे दो तीन चार, इसका एलसीएम ले लो, दो तीन चार का एलसीएम होता है बारह, पहले बोलो हाँ। तो अगर आप एबीसी का रेशियो लिखना चाहते हो तो दो का भाग दो बारह में छह आएगा, तीन का भाग दो तो चार आएगा, और चार का भाग दो तीन, छह चार तीन के रेशियो में आएगा। अब इन्हें आप एज एक वेरिएबल यूज कर लो, ज्यादातर famous variable P for Prakash वाला पीपी यूज कर लो, six P four P three P, तो छह पी चार पी तीन पी यानी टोटल हो गया तेरह पी, क्योंकि तीनों का योग भी है ना, तेरह पी बराबर तेरह रूट टू के, यानी पी बराबर रूट टू के आया। अब हमसे कहता है देवता A square plus B square plus C square बता दो, तो छह का छह का स्क्वायर छत्तीस होता है, चार का सोलह होता है, तीन का नौ होता है, और साथ में ये पीपी का स्क्वायर तो पी स्क्वायर होता है। सोलह और सत्तर समझ गए ना कितना होता है मेरे भाई, पच्चीस और छत्तीस, पच्चीस छत्तीस को ऑप्शन में भी नहीं है, क्या करें, जोड़ो, छह दूनी बारह, बारह और नौ कितना इक्कीस, दो हासिल, इकसठ पी स्क्वायर, अच्छा रूट टू का स्क्वायर दो, एक सौ बाईस इज द राइट आंसर. तो इस क्वेश्चन का आंसर 29 का 122 आएगा, 122 is the right answer of this question. I hope you guys understand. तो 29 नंबर का क्वेश्चन का आंसर 122 होगा। 29 के बाद 30 नंबर, 30 नंबर ये एक कैलकुलेटिव क्वेश्चन दे दिया पेपर में टाइम एंड वर्क का, और माना यही जाता है कि दे देते इनका कोई भरोसा नहीं। ये एक थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, यानी आपका समय बर्बाद कर सकता है। किसी दिए गए कार्य को पूरा करने में इमरान को 11 दिन लगते हैं, ताहिर को 15 दिन लगते हैं, अमला को 13 दिन लगते हैं। एक साथ काम करते हुए कार्य को पूरा करते समय इसके लिए 2012 रुपए का भुगतान प्राप्त होता है। यदि सभी को दैनिक मजदूरी समान हो तो इसमें से इमरान का हिस्सा क्या होगा? देखो इन जनरल अगर इसको जल्दी करना है तो ये तो बड़ा सिंपल है, वन बाई इलेवन कर दो, वन बाई फिफ्टीन कर दो, वन बाई थर्टीन। अब इसी रेशियो से पैसा बढ़ जाएगा, तो ये पंद्रह गुणे तेरह यहां आ जाएगा, तो पंद्रह गुणे तेरह तो चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे से एक सौ पिचानवे होता है। हाँ हम कर लेंगे। ग्यारह गुणे तेरह इधर लाओगे तो बारह एक चौवालीस एक सौ तिरालीस होगा, ग्यारह गुणे पंद्रह इधर एक सौ पचास और पंद्रह एक सौ पैंसठ होता है। इनका रेशियो यही आएगा। सभी को जोड़ लो, दस तीन तेरह एक हासिल, छह चार दस दूना बीस, चलो हासिल पहुंचा दो कुछ ना कुछ, दो हासिल पहुंचा दो।
दो तीन दो पांच, पांच सौ तीन आया। यही 503 बराबर 2012 के, यानी इसका चार गुना। तो हमसे कहता है क्या प्रभु, इमरान का हिस्सा, इमरान शायद पहला वाला है, इसमें चार का गुणा कर लो, पांच सौ का बीस, दो हासिल, उन्नीस सौ का छिहत्तर और दो अठहत्तर, सात सौ अस्सी आएगा। तो ये इसका एक सोल्यूशन हो गया, 780 इज द राइट आंसर. अब कुछ बच्चे इसमें कंफ्यूज आ गए होंगे, तो वो बच्चे क्या कर लें, वो बच्चे क्या कर लें, अब ये ऐसा आ गया तो ऐसे ही कर लो, कोई दिक्कत नहीं। कलर इसमें कौन सा बेटर रहेगा, ये कलर अच्छा रहेगा। देखो मोटा कर दें, कहां गया, ग्यारह पंद्रह और तेरह, इमरान ताहिर अमला, इमरान ताहिर और अमला, ग्यारह पंद्रह और तेरह। तो पहला उद्देश्य इनका एलसीएम लोगे, ग्यारह गुणे पंद्रह गुणे तेरह, ग्यारह से भाग दोगे तो पंद्रह गुणे तेरह यहां लिखोगे तो एक सौ पिचानवे में से गया, एक सौ छियानवे से गया, एक सौ पिचानवे आएगा। पंद्रह से भाग ग्यारह गुणे तेरह, एक सौ तीस और तेरह, वन फोर्टी थ्री आएगा। तेरह से भाग दो, ग्यारह गुणे पंद्रह, एक सौ पैंसठ आएगा। अब इसी रेशियो में, यही जो रेशियो है एक सौ पिचानवे, वन फोर्टी थ्री, वन सिक्सटी फाइव, तो इसको अभी हमने जोड़ा भी था, पांच सौ तीन आया था, इसी का योग पांच सौ तीन आएगा और यही बराबर दो हजार बारह के, यानी इसका चार गुना। अब हमसे कहता है इमरान को कितना, इसका चार गुना कर दोगे वही आंसर आएगा। बोलो मगर प्यार से। तो हमेशा याद रखना कॉन्सेप्ट इज द पावर, जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा। चलिए ये भी अच्छा क्वेश्चन है, काफी समाज में फेमस है, यहां मिस्टेक होती है। या कौन सा नंबर हो गया था, तीस हो गया, इकतीस नंबर, मतलब पेपर में तीस ही आते हैं पर भर भर के आए, क्या करें। अगर सही से रीजनिंग में देख लो तो उसमें भी मैथ के क्वेश्चन मिल जाएंगे, मैथ अच्छे से पढ़ोगे तो रीजनिंग भी बनती है। इकतीस नंबर, चौंतीस तो हम खुद ही कराएंगे। एक खुदरा विक्रेता एक थोक व्यापारी से पंद्रह कलमों के अंकित मूल्य पर बीस कलम का खरीद करता है। अब देखो यह अच्छा क्वेश्चन है, हम तो प्यार से करा देंगे। पंद्रह कलम का अंकित मूल्य यानी पंद्रह का एमपी।
बराबर 20 के सीपी के, ये कहने का मतलब है, यानी सीपी अपॉन एसपी का जो रेशियो आएगा 15 3 से, मतलब 5 से 3 बार, 20 से मतलब 5 से 4 बार, 3/4 का रेशियो हो गया। हाँ मेरे भाई, अब अच्छा ये एसपी नहीं, ये एमपी होगा, मम्मी पापा, ठीक है, समझ गए ना। अरे लियो देवता। तो कहते हैं यदि वह इन 20 कलमों को 1% की छूट पर बेचे, हमेशा एमआरपी पे डिस्काउंट होता है, 1% कम कर दो तो 4 का 1% होगा 4 पैसा, क्योंकि ये चार, चार है, 4 का 1% तो 4 पैसा, यानी माइनस का 0.04 कम करोगे तो 3.96 में बेचे तो उसे कितना लाभ, यानी 3 की चीज इतने में बेच रहा है तो 0.96 उसको बेनिफिट होगा आउट ऑफ 3 में गुणे 100, 96 अपॉन 3, 32% का लाभ हो गया। ये इसका एक प्यारा सोल्यूशन है, याद रहे, अच्छा क्वेश्चन है। अब प्यारा सोल्यूशन है तो इसका मतलब क्या है, ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, समझ गए। चलिए 31 के बाद 32 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, 32 नंबर क्वेश्चन कहता है तालिका में दी गई जानकारी को पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। दी गई तालिका में 2015 से 2018 के दौरान पंजाब से टिकट बुक करने वाले यात्रा करने वाले व्यक्तियों की संख्या का विवरण दर्शाया गया। किस वर्ष के दौरान, अब देखो क्वेश्चन ये है, किस वर्ष के दौरान टिकट बुक करने वालों यात्रियों की संख्या में से यात्रा करने वाले व्यक्तियों की संख्या का प्रतिशत न्यूनतम था, यानी मिनिमम। अब एक चीज समझो, 2400 ने बुक कराया, 2200, 2300 ने बुक कराया, 2000 गए, 2600 ने बुक कराया, 2500 गए, 2800 ने बुक कराया तो 2460 गए। तो इन्हीं में से हमें न्यूनतम निकालना है, निकालेंगे भाई और क्या। देखो अब ये देखो, इसको जब हम लोग करते हैं तो हमारा जो अपना अपना ट्रेंड है उसके हिसाब से चलते हैं। दो दो जीरो काट ही दो, यहां दशमलव लगा देना भाई, या एक जीरो काटो तो फिर एक जीरो काट देना, यहां दो दो, इससे क्योंकि बाईस बटा चौबीस लिखेंगे हम, दिमाग लगाएंगे भाई और क्या, बीस बटा तेईस लिखेंगे। अब इन्हीं में से जो मिनिमम आएगा वही पूछ रहा है हमसे, पच्चीस बटा छब्बीस लिखेंगे और दो सौ छियालीस बटा नीचे दो सौ अस्सी लिखेंगे, ठीक है। अब मिनिमम निकालेंगे, आपके दिमाग लगाएंगे। देखो दिमाग, दिमाग हमें छुटका चाहिए, का चाहिए छुटका, तो लड़वा दो। अब इधर लड़वाया तो 22 22 ये 24 दूना अड़तालीस, चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी हो जाएगा। 22 का चार सौ चौरासी ज्यादा होता है, यानी इन दोनों में से छुटका तो ये है। अब कर लेना बाईस गुणे बाईस, अब बाईस का बाईस में गुणा करोगे तो चार सौ चौरासी होता है, चौबीस गुणा बीस, तो समझ लो छुटका यही आएगा। इधर आ जाओ, इनमें छुटका कौन आएगा ये देख लो। अब सीधी सी बात है, एमा छुटका तो यही आएगा, पच्चीस से वन पॉइंट समथिंग, इससे तो वो, हाँ। अब इन दोनों में से छुटका देखना है, जो सबसे छुटका वही आंसर। दो सौ अस्सी का गुणा तो जीरो, अट्ठाईस दूना छप्पन, पांच सौ साठ, छप्पन सौ तेईस का गुणा, तेईस छक्का हमें आता नहीं, छत्तीस अट्ठारह, एक सौ छत्तीस ही होता है, तेईस छक्का होता है, नहीं होता तो कर दो मेरे भाई, छत्तीस अट्ठारह, एक सौ अड़तीस होता है, तेरह हासिल, तेरह, तेईस चौका बानवे होता है, तीन दो पांच दस हासिल, तेईस दूना छियालीस और दस छप्पन मोदी जी, तो ये छुटका आया, यानी बीस बटा तेईस, दो हजार सोलह आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर 2016 आएगा। ठीक है, समझ गए ना? तो इसको ऐसे ही कर लो, आंसर निकाल लो मेरे भाई, और कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ठीक है, it's depends on your practice. Clear है? पॉइंट पॉइंट में निकालना चाहो तो फिर निकालते रहो। क्वेश्चन नंबर 33, इसकी कैलकुलेशन आपको दे देंगे, आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है। कहता है what is the approximate, पहले कहता है नीचे दी गई तालिका में, तालिका इधर है, और रसायन विज्ञान, कंप्यूटर विज्ञान, फोटोग्राफी विषय विवरण, विभिन्न छात्रों के पूर्णांकों और प्राप्तांकों के विवरण दिए गए। बढ़िया सा चार्ट दिख रहा होगा। कहता है what is the approximate average percentage of the marks of all the students, all the students. तो कुछ नहीं करना, इन सबका योग करो, इसका पांच गुना, क्योंकि सभी के पांच पांच सौ आए, सभी के पांच पांच सौ आए, तो पहले इनका जोड़ दो, तो जीरो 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 पांच पांच यानी जीरो हासिल एक, एक चार पांच, पांच छह ग्यारह, ग्यारह पांच सोलह और एक सत्रह हासिल एक, चार चार आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, सोलह सत्रह अट्ठारह, अट्ठारह सौ सत्तर। अब इसका पच्चीस सौ हो गया क्योंकि सभी में खेला करना है, गुणे हंड्रेड।
दो जीरो दो जीरो। अब देखा जाए मुझे 25 का भाग नहीं आता है, यही समाज कह रहा है, कह रहा है, सब कहते हैं मुझे, तो हम क्या करते हैं, चार का ऊपर गुणा कर देते हैं, चार का नीचे, नीचे सौ हो जाएगा ना, इसलिए अब दिमाग तो लगाएंगे। आठ सात चौक अट्ठाईस, दो हासिल, बहत्तर तिहत्तर चौहत्तर, सौ से भाग दोगे चौहत्तर पॉइंट एट जीरो, तो अप्रोक्स में पचहत्तर परसेंट आ गया। That is called Prakash method. और अब और क्या बोले, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस कैसा लगा, विचार कीजिए, बोलो बोलो, टेल टेल, खुशी तो मिली होगी। दोस्तों चौंतीस नंबर क्वेश्चन यानी अंतिम क्वेश्चन, करना नहीं चाहता था कैलकुलेशन, करवा दिया आपने। कहता है, कहता है वर्ष 2015 के दौरान printer model L one one zero two ये कि कुल बिक्री के लिए सभी सभी प्रिंटरों की कुल बिक्री के कितने प्रतिशत के बराबर है। तो ये 2000 कौन सा है, 15, 2015 में 822 है, कुल बिक्री इस रो में चल रहा है, तो इसका कुल 3086 में, मतलब 822 3086 का कितना परसेंट है, और सब कुछ आसपास है, यानी खेला है। देखो जब भी कभी खेला हो कुछ नहीं, आप मासूम बन जाओ और शांति से एक भाग दे दो। देखो मैं भाग आराम से देता हूं, दो से सभी में गुणा कर लो तो कर लो मेरे भाई, छह दूनी बारह, सोलह एक सत्रह, छह ये आठ हो गया, ग्यारह में से सात गया तो चार आएगा, ये एक एक जीरो हो गया और ये दो, बोलो हाँ, तो दो तो फिक्स हो गया। अब उसके बाद आप देखो, अब मोटा मोटा देखो, तीन में किसका गुणा करें, मतलब तीन में कि बीस के आसपास आ जाए। अब यहां से एक जीरो आएगा ना, बीस के आसपास आया तो सात छंग छत्तीस अठारह, सात तीन इक्कीस, तो छह का ही गुणा होगा, किसका और करोगे तो छह का ही गुणा होगा, तो छह का गुणा होगा तो छब्बीस पॉइंट समथिंग में जाएगा, सीधी सी बात है। अब छब्बीस पॉइंट समथिंग में तो अप्रोक्स में हम सत्ताईस परसेंट ले लेंगे, यही इसका आंसर है। और हमेशा मासूमियत से करोगे तो आंसर आएगा। कुछ लोग तेईस बोल रहे हैं, कौन सा, अरे तेईस परसेंट, अच्छा पहले का कुछ बोल रहे होंगे या तो कमेंट डिलीट कर देंगे। चलो तो दोस्तों ये चीज आप सीख गए होंगे, ये सेट हमारा कंप्लीट हो गया।